कि नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंख करना हुम्योपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे ऐसी बिमारी की जो व्यक्ति को ना अच्छी लगती है ना वो करना वैसा चाहता है लेकिन वैसा हो जाता है हम बात करेंगे obsessive-compulsive disorder यानि OCD की क्या एक ऐसी समस्या है जिसको ना निगला जाता है ना उगला जाता है means जो यह कर रहा होता है activities इस तरह की जो अभी हम आपको बताएंगे वहाँ इसको करना नहीं चाहता है उसको यहां करते है अच्छा नहीं लगता है लेकिन वहाँ इसको छोड़ भी नहीं सकता है क्योंकि जब उसको छोड़ता है तो उसका तब बुरा लगता है कि वो फिर स काम बता रहा है आपके विचार obsessive हो जाते हैं और आपके actions compulsative यानी repetitive हो जाते हैं यानी बार-बार एक काम को करते हैं तो अगर यहाँ दो चीजें होती है इसमें दो चीजों का समागम होता है या दो में से एक चीज होती है या तो आपको obsessions होते हैं आपके ऐसे विचार आत या फिर आपको compulsion होते हैं जो आपकें यानि एक ही पार बार करते हैं तो साथ बाद हो रहा हैं। या फिर आप दोनों करते हैं यहीocd होता है। इसको और बेतर समधाने के लिए हम आपको के ग्जैंप्ल देते हैं जैसे आपहले में इसाफ ने तो उसका accident हो जाएगा यह जो thought आपके आती है यही obsessive thought होती है कि जिसका कोई मतलब नहीं होता लेकिन आप उसको छोड़ नहीं सकते हैं और compulsive यानि repetitive action का example मैं आपको यह दे सकता हूँ समझाने के लिए कि आपको 7 बार खाने से पहले अपने हाथ धोने हैं आपको पता है कि आपके हाथ साफ हैं लेकिन फिर भी आप 7-8 बार हाथ धोएंगे या कुछ भी आप छूद ये किसी को छूब भी दिया और आपको लगा वो गंदा है तो 7-8 बार अपने हाथ धोएंगे तो यहाँ जो इस्तिती होती है साथियों यही OCD यानि Obsessive Compulsive Disorder होती है इसके सिम्टम की बात कर लेते हैं साथियों इसके सिम्टम वही अगर आपके Obsessive Thoughts आ रहे हैं विचार आ रहे हैं तो आपको लगेगा साब यह बाहर ना निकले बनना इसका Accident हो जाएगा अगर इसने यह नहीं करा यह अगर उससे वैसे बोल दिया तो उसके साथ ही यह हो इस तरह के जो विचार आते हैं यहीं आपके Obsessive जो विचार आते हैं इनका कोई मतलब नहीं होता और जिसको आप रोज सोचते हैं एक ही बात को रोज सोचते हैं वहाँ ही symptom है Obsessive disorder के और Compulsions के साथ कि मुझे सिंसिम ने बताया हाथ दो रहे है तो हाथी दो रहे है सफाई कर रहे हैं किताबों को सही से रख़्यों तो किताबों इसको हर समय सही से रख़्यों तो इस तरह के the damn action होने लगते हैं यहां जो है symptom होते है ECD के OCD के साथियों कारणों पर विचार कर लेते हैं, वास्ता भी कारण आज तक OCD के नहीं पता हैं, किसी को भी आज तक वाक हो जह नहीं गए हैं, लिकिन माना जाता है कि कुछ changes brain में आ जाते हैं, जिसके बाद आपके ये physiological changes आ जाते हैं, जिसके बाद आपको यह OCD की समस्या हो अगर ये समस्या है, तो इसका निदान भी है, हम आपको बताएंगे OCD यानि obsessive compulsive disorder को ठीक करने की दसकारगर homeopathic दबाएं, उससे पहले साथियों आपसे फिर request के साथ कहना चाहेंगे, यहाँ दबाएं आपके जनकारी के लिए हैं, कोई भी दबाब बिना कुस कल्चिक जब आपके thoughts आने अतनी obsessive कि कोई हमारा पीछा कर रहा है, कोई हमको जहर दे देगा, कोई हमको मार देगा, और जैसे एक होता है कि उसको इसको श्राब दे दूँगा तो यह बरबाद हो जाएगा, जो इस तरह कि इसको बद्दुआ दे दूँगा तो यह खतम हो जाएगा तो इस तरह कि विचार एक विक्ती में आते रहते हैं, वो रियक्शन करता रहता है, उस इस्टती की obsessive compulsive disorder को टी करने की हमियोपैथी में बहुत कारगर दवाए, inner cardium, oriental, आप inner cardium 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उस इस्टती में दे सकते हैं, कि अगर आपको हो ऐसा मरीज दिखता है या ऐसा आप घर में किसी को देखते हैं, तो लगातार सब को दुआ या ब़दुआ ही दे रहा है, डेड लोगों की आवाज हैं और सपने उसके आ हैं, बिचार उसके आ हैं, और उसको लगता है, वो 000 वोण भेर होगा तो को ऊसको माड डालेगा इस तरह कि अगर विचार हों आपके या किसी के तो वास्तर में उस मरीश की दवा एनकाडियम और इंटेल है, दो सो पावर में तो दूबून दिन में तीन बार देकर आप इस दवा को स्वास्तलाप राप्त कर सकते हैं। एक स्थिति आती ही सातियों कि वो कहते हैं कि मेरी मौत बहुत करीब आ गई और अब किसी डॉक्टर को बुलाने से फाइदा नहीं, अब यह सब लोग हमारे आसपास रहो, मेरी मौत कभी भी हो सकती है, तो अगर यहां स्थिति सातियों हो, यहां मन में विचार हो, तो इसको करने के हमयोपेटी में बहुत कारगर दवा है, और OCD से और OCD से अपने को निकालने की बहुत अच्छी दवा है, आर्सनिक अलबम, आप आर्सनिक अलबम थाटी दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं, कि अगर आपको अपनी मौत का डर सता रहा हो, आपको पता हो, आप मरने वाले हैं, आप में बेचैनी हो, आप में अंशेसनिस हो, अगर या इस्थिती हो साथियों, तो आर्सनिक अलबम लेके आप अपने को या मरीज को ठीक करके लाप्टात कर सकते हैं, एक इस्थिती आती है साथियों, OCD में कि जब मरीज बहुत शक्की होता है, उसे हर आने वाले पर शक होता है, आपका परिवार का भी व्यक्ति आ रहा है, तो आप उस पर भी शक्क कर रहे हैं, तो अगर ऐसी स्थिती हो साथियों, तो इसको ठीक करने की होंगे परती में, बहुत कारगर दबाए है हायोसाइमस नाइगर, हायोसाइमस थर्टी पावर में दो-दो-बून दिन में तीन वार हर उस्वेक्टी को दी जा सकती है, जिसका बहुत शक्की मिजाज हो, जिसको कपड़े बार-बार उतानने की आदत हो, यानि लेसिवस मीनिया हो, और जो हर समय बलगर बाते करता हो, उस्थिति को ठीक करने की बहुत कारगर दवा सातियों हाई उसाइमस है, यहाँ दवाले का प्रियोग करके ऐसे मरीश की मदद करी जा सकती है, फिर एक इस्थिति आती है किनी लोगों के साथ, किनी सातियों के साथ, कि वो कहीं से गुजर रहे होते हैं, तो उनमें एक इंपल्सिफ हाट आने लगती हैं, जैसे ट्रेन से निकल रहे हैं, तो मन करता है, ट्रेन से कूच जाएं, किसी पुल को पार कर रहे हैं, तो मन करता है, पुल से नीचे कूच जाएं, किसी उचाई की जगहां पर पढ़ें तो वहां से छलांग लगा दें, बिल्डिंग पर खड़ें तो बिल्डिंग से छलांग लगा दें अगर इस तरह का कभी भी विचार किसी के दिमाग में आता है तो विचार को खत्म करने की OCD को खत्म करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है Argentum Nitricum आप Argentum Nitricum 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार हर उस वेक्टी को दे सकते हैं जिसको की एक इंपल्स आतियों साब की हम कूच जाएं कहीं से भी तो ऐसे लोगों के लिए ऐसे मरीदों के लिए ड्रग अफ दो चॉइस Argentum Nitricum है एक साथियों स्थिति आती है obsessive-compulsive disorder में वहावती मरने और मानने की स्थिति हर समय आपको किसी को देखके लगता है यह मेरा दुस्मन इसको मैं मार दूँगा आपके मन में हर समय यहां विचार आता है या खुद को माल लूँगा अगर आपके हर वक्त इस तरह का आपके मन में विचार आता है तो इस विचार को खत्म करने की OCD को ठीक करने की हमिपथी में बहुत कारगर दवा है इगनीशिया अमारा आप इगनीशिया थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले लें आपके है जो इंपल्स है किल करने की या खतम हो जाएगी और आप अपने को फिट महसूस करेंगे फिर सातियों OCD के मरीज में एक सिंटम आता है जिद का अगर आपका काम आपकी तरह से नहीं हुआ तो आप वाइलेंट हो जाते हैं आप परिशान हो जाते हैं अगर यह सिती सातियों है तो इसको ठीक करने की और OCD को ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है नक्सवमिका नक्सवमिका थार्टी तो दोबून दिन में तीन बार हर उस व्यक्ति के लिए कारगर है जो जरा सी बात से इरिटेट हो जाता है उसकी जरा सी बात पूरी नहीं हुई जरा सी जित पूरी नहीं हुई तो बहुत इरिटेट होके वो बहुत परिशान हो जाता है उस मान्सिक इस्तिति को ठीक करने की होमियोपेटि में बहुत कारगरदवा नक्सवोमिका है। फिर साथिओं OCD के कंडिशन आती है कि आपका दिमाग की स्तिति यह हो गई कि आप जरह शी बात पर रोने लगे, नर्वस हो गए। अगर यह स्थितियों सातियों तो इस स्थिति को ठीक करने की OCD को ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दवा है पल्सेटिला नीग्रा पल्सेटिला 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार लेके आप इन परिस्थितियों से निपड सकते हैं और अपने को फिट कर सकते हैं पल्सेटिला के मरीश को प्यास नहीं लगती वहाँ बहुत शांस सुभाव का होता है और शायद इसलिए छुट इसी बार पर उसके रोना आ जाता है एक इस्थिति आती है साथियों कि व्यक्ति हर समय समान को ही सलिके से रखता रहता है घर में वो एक फोटो भी टेड़ी नहीं देख सकता तो फोटो ना टेड़ी देखना तो अच्छी बात है लेकिन एक ही काम को अभी इल्मारी ही ज़यी कर रहे हैं मार्य ओर ए्क एध्रे करते हैं तो आपको तो उस इस्तिथी को ठीक करने के ओए ब logarith市 आर्सनिक एलबम आप आर्सनिक एलबम थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार लेके अपनी इस मांस्तिक सिट्वेशन को ठीक कर पात सकते हैं जहां पर आप रेपेटिटिव एकी काम कई बार कर रहे हैं पर फिर सातियों की पर फिर सिट्व की ऐती है की ओसीडी का पैसिंट बारबर कि अरनल ही चेक करता रहता है सक्ते हैं और यहां चाल जा-धै कि मृत कालिड़त धुम नेट्रम्यूराटिकम है नेट्रम्यूराटिकम वन एंपावर की तीन खुराग 55 मिट के फासले पर वीकली आप ऐसे मरीज को दे सकते हैं जिसको बार-बार ताला चेक करने के आदत हो उसको नमकीन खाना बहुत पसंद हो और उसमें गुस्सा बहुत हो इस सिती की दवा नेट्रम्यूर है यहाँ दवा आपको ठीक कर देगी फिर साथी में किस सिती आती कभी-कभी OCD की कि आपको लगता है कि आपको कैंसर हो जाएगा कोई भी एक फोड़िया दाना कुछ निकला आप दिन बढ़ यही सोचने आपको कैंसर हो जाएगा तो गर यहाँ फोड़ आपके मन में बार-बार आती है तो इस सिती को ठीक करने के उमियोपष्टी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कारसीनो सिन आप कारसीनो सिन 32-22 में तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि जो मन में आपको बार-बार कैंसर होने की पुनावरती की आपको विचार आ रहा है वाख खतम हो जाएगा और आप बिलकुल ठीक हो जाएंगे एक जो बहुत कॉमन इस्टिती OCD के मरीज में आती है वो आती बार-बार हाथ दोना किसी को भी छूल या तो दस बार हाथ दोएंगे अगर वो समझते हैं कि उसको गंदा है खाना खाया उसके बाद या खाना खाने से पहले दस बार हाथ दो रहे हैं हाथ दोना बुरी बात नहीं है लेकिन इसका दिवाना पन बुरी बात है तो इस तरह के पेशेंट को ठीक करने की जो बार-बार इसके हाथ धोने की टेंडेंसी हो बहुत कारगरदवा है सिफलिनम आप सिफलिनम 1 E.M. की तीन खुराक पच-पच मिट के फासले पर हर उस व्यक्ति को दे सकते हैं इसको बार-बार हाथ धोने की आदत हो रेपेटिटिवली वो हाथ साफ करता रहता हो और किसी भी गंदे व्यक्ति को छू लेता हो तो मन में एक वहम पैदा हो जाता हो और फिर वो दसियों बार हाथ होता हो तो आप सिफलिनम 1 E.M. ऐसे मरीज को दे कर या फुद ले कर अपने जीवन को आसान कर सकते हैं फिर साथियों कुछ मरीजों में एक पिक्यूलियर सिम्टम होता है कि उनको आलपिंस या पिंस जगह जगह एसास होता है पड़ी होंगे और वो कहीं बैठते नहीं है लेटने से पहले भी वो चादर को 20 बार जारते कहीं आलपिं तो नहीं पड़ी है कहीं किसी तरह की पिं तो नहीं पड़ी है ऐसे मरीजों को इस मेंटल स्थिती से बाहर निकालने की बहुत अच्छी दवा सालीसिया है आप सालीसिया वन एम की तीन खुराग पंच-पश्मिट के फासले पर वीकली हर उस मरीज को दे सकते हैं जिसको पिंस से हर जगांटर लगता हो जो वास्तर में वहां पर मौजूद नहीं है ऐसे मरीजों के लिए ड्रग ऑफ दच्वाइस सालीसिया है फिर साथियों एक और स्थिती आती ओसीडी में उपसेशिव कंपसिक डिसॉडर में कि मरीज कहता है हम पागल हो गए तो अगर यहां स्थिती आ जाए कि मरीज यह कहें साहब हम पागल हो जाएंगे हैं पागल हो भरुस्वेक्ति को दे सकते हैं जो थोड़ा मोटा फैबी और थुल्थुल हो बार बार एक पागलपन का दौरा टाइप उसको पढ़ता हो यानि की इडियोसी अनिक्स्प्लेंड रैश पीहिवियर करता हो और उसके सर से बहुत पसीना आता हो जो शाम को रात में सोते हो त पर रहे ऑलत तक यह तको चीहा हो जाता हो पसीने से ऐसी स्थिति और साथियों तो या ती कि किससी ढती के हर वक्ट हि आती और रहती है अगर सात्यूंच्पी कि Olaf इंडिका 30 पावर में दो दो बून दिन में तीम बार ले सकते हैं, आप देखेंगे कि आपको जो यह जहां जरूरत नहीं है, वहां भी हसी आने वाली जो टेंडेंसी है, वहां खतम हो गई और आफिट हो गए, फिर साथियों एक OCD की इस्तिती आती है, इस इस्तिती को आप लिजेगा, लेकिन ये कभी ये mental state भी हो सकती है, हो सकता है, आप लोग जो सब इबादत कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, वो उनको OCD नहों हो, जिसने सब कुछ जिया, उसकी पूजा करते हैं, इसको शुक्रिया आदा करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन एक इस्तिती आदि कुछ लोग होते हैं, जो दिन पर किताब लिए घुमाई करते हैं, और कहीं पर भी बैट जाते हैं, अगर वहाई स्टिती हो, जब यहाँ बीमारी तक आ जाती है, OCD में classify होती है, तो उस तरह की लगातार religious activity करते रहने की बहुत कारगरदवा होमियोपैथी में, इस्ट्रेमोनियम है, इस्ट्रेमोनियम 30, दो-दो बून दिन में तीन बार हर वो व्यक्ति ले सकता है, जो हर समय सिर्फ religious पूजा ही करता हो, और जिम्मेदारियों से वो भागता हो अपनी, व्यक्ति वो है जो सारी चीजों को बांध की चले, सारी चीजों को साथ की चले, तो अगर यह सिती है कि आप जिसे परिशान है, बहुत से हमारे पास पेशेंट्स का फोन आता है, कि हमारा बच्चा तो दिन भर पूजा पार्ट में लग गया, ना पढ़ाई कर रहा है, ना घर के काम करता है, ना कैरियर की सोच रहा है, कोई-कोई IIT का बच्चा है, IIM का पूजा पार्ट में लग गया, तो हर चीज को बैलेंस करके चलना ही, जीवन का नाम है, इनसान वही जो सब कुछ बैलेंस करके चले, बाकि एक काम तो कोई भी कर सकता है, पूरे वक्त जीवन में एक है काम हो, उसके पास करने के लिए, तो इस समस्या से निकालने की साथिय मुदबा स्ट्रेमोनियम है, आप अपने बच्चे को स्ट्रेमोनियम थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार देकर लाब दे सकते हैं, एक साथियो इस्थिति आती है, एक बन का भाव आता है OCD के पेशेंट्स में, किनी पेशेंट्स में, कि उन्हें लगता है कि वो सुपर नेच्रूल पावर आपको गवर्ण कर रहा है, और आप किसी की कोई अच्छी बात नहीं सुनते हैं, आप अपने को सुप्रीम मानते हैं, और मानते हैं हमारा कोई कुछ नहीं बिगार सकता है, वहाँ जो इस्थिति है, उसको ठीक करने की OCD की होमियोपैथी में बह हमारा कोई कुछ नहीं बिगार सकता, उससे इस्थिति को ठीक करने की होमियोपैथी में दवा लिकैसिस है, फिर सात्यों ही कि OCD के पेशेंट में इस्थिति रहती है, आत्महत्या की, क्या हम सुसाइट कर लेंगे, हम पानी में कूत के डूप के मर जाएंगे, हम कहीं छलां हमार देंगे नदी में, अगर यह स्थिति हो सात्यों सुसाइटर टेंडेंसी हो, तो इसको ठीक करने की हुमियोपैथी में OCD को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है, और दवा का नाम है रस्टॉक्स, आप रस्टॉक्स बनियम पावर की दो दो बून सुभा, दो दो बून से निकाल के आपके जीवन को बेहतर और खुशाल बना देगी, यह सात्यों को दवाएं थी, OCD यानि Obsessive Compressive Disorder की, कोई भी दवाओ सात्यों कुसल चीक सक्से अपने सिम्टम से प्रिस्काइब कराके ही लीजेगा, यहां पर इन दवाओं का मकसद है आपको पताना, आप यूट्यूब नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वरी को लिख सकते हैं, या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-15-786-300C-941-5786-380 पर अपनी क्वरी वाट्साइप कर सकते हैं, आपको संतोष जनक जवाब देने का प्रियास किया जाएगा, अगर सात्यों आपको य करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके यो ही आप नया वीडियो सबसे पहले प्राप्त करते रहेगा, आपका सात्यों इतने वक्त हमाई साथ रहने के लिए बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो करते हैं कि अ कर दो कर दो कि अएख बटने में जानीUh कि पक्राप सुक्त कि अपद़ी कि अपद़ी कि अपद़ीं प्रओब। झाल